बिहार से देवरिया जा रही जीप अचानक गड्ढे में पलट गई। आपको बता दें कि बिहार के भोरे से देवरिया जा रही जीप की अचानक स्टीयरिंग फेल हो गई और बैकुंठपुर पुल से तीन सौ मीटर आगे गड्ढे में पलट गई, जिससे आप क्षेत्र में अफरा तफरी मच गई और मौके पर पहुंचे लोगों ने राहत बचाव करते हुए जीप के अंदर बैठे लोगों को निकाला। गनीमत ये रही कि किसी तरह का कोई खतरा नहीं हुआ, सभी को सुरक्षित निकाल लिया गया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि जब चालक लगातार अपनी गाड़ियों से पैसे कमाते रहते हैं, लेकिन उसमें क्या मेंटेन करना है, क्या खराब हुई है, इस पे ध्यान नहीं देते हैं। अगर यहाँ पर कोई बड़ा हादसा हो जाता तो इसका जिम्मेदार कौन लेता? आखिर जब महिलाएं बच्चे इस तरह के जीपों में सवारी करते हैं तो इनका जिम्मा कौन उठाएगा? जहां जर्जर गाड़ियों से लगातार सवारी ढोए जा रहे हैं, लेकिन प्रशासन पूरी तरह से आंख मूंदे खड़ी रहती है। न तो उन गाड़ियों की गुणवत्ता चेक की जाती है, न ही किसी तरह का कोई प्रतिबंध होता है। जितना मर्जी आए उतना सवारी भर लें, चाहे कितना भी दूर जाना हो। आपको बता दें कि देख सकते हैं कि वीडियो में किस तरह से कितनी किस तरह से गाड़ी पलटी हुई है। अगर यहाँ पर बड़ा हादसा होता तो क्या होता।